दोस्तो अली बाबा टीवी सीरियल की एक्ट्रेस तुनिशा शर्मा ने सुसाइट कर लिया है जिस वये से उनके को इस्टार और बॉइफिंड सिजान खान को अरेस्ट कर लिया गया है आखिर सिजान खान है कौन करते क्या है और अब तक का सफर उनका कैसा रहा आज की वीडि वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा तो चलिए बीना टाइम गवाई वीडियो को स्टार्ट करते हैं शिजान का रियल नेम शिजान मोहमद खान है और प्यार से इने शीजू बलाते हैं शिजान का जनम 9 सेप्टमबर 1994 को मुंबई महारस्ट्रा में हुआ और 2022 के इसाब से वीडियो से की थी سाल 2016 में उन्होंने सिलसला प्यार का शो में काम किया फिर 17 में वह चंदर नंदिनी सेमें नजर आए उन्होंने साल 2018 में प्रिधवी वललब में एक्टिंग की इसके बाद 2019 में शिजऑयन ने 1389 और 21 less रानी एक थारावन में काम किया फरवरी 2020 में वो नज़र टू में दिखे थे अच्छी रेटिंग के बावजुद क्रोना महमारी में ये शो बंद हो गया था साल 2021 में शिजान ने पवित्र भरोसे का सफर में आरिया का किरदा निभाया और फिलाल शिजान अली बाबा दास्ता काबूल में काम कर रहे थे लेकिन इनके कोईश्टा तुनिश्या शर्मा ने सैट पर सुसाइड कर लिया तुनिश्या की मौत के बाद तुनिश्या की माने उन पर गंबिर आरोप लगाए फिर आईपीसी की धारा 306 यानि आतम हत्या के लिए उकसाने के लिए उनके गंते हैं और इनका कौन सा टी वी सीरियल आपने देखा है चलिए मिलवाते हैँ आपको शिजान खन की फैमिली से तो दोस्तों इस पिकचर में शिजान खान के लिए इस ओफादर को आप देख सकते हैं और दोस्तों शेजान खान का नाम तुनिशा से पहले कुंडली भाग गया फिर्म एक्ट्रेस मिरिनाल सिंग से भी जुड़ा था लेकिन दोनों का ब्रेक अप हो गया था और फिलाल तुनिशा शर्मा को डेट कर रहे थे अब बात करते हैं शेजान खान के हाउस के बारे में तो दोस्तों शेजान खान अपनी फैमिली के साथ मुंबई महराष्ट्रा में रहते हैं मुंबई महराष्ट्रा में इनका एक सुन्दर सा अपार्टमेंट है जैसा कि आप देख सकते हैं वहीं बात करें शेजान खान के इंकम के बारे में तो दोस्तों शेजान खान एक एपिसोड में काम करने के लिए 30-35 रुपे चार्ज करते हैं और ज्यादा तर इनके इंकम ब्राइन इंडोर्समेंट से होती है और ब्राइन को इंडोर्स करके लाग रुपे कमा लेते हैं वहीं बात करें शिजान खान के नेटवर्थ के बारे में तो दोस्तों इनका नेटवर्थ है लगबग 2 कडोर रुपे तो ये थी शिजान खान के लिए विश्टल वीडियो दोस्तों आप हमें कमेंट करके जरूर बताना क्या आप शिजान खान को इससे पहले जानते थे अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को कर लेना सब्सक्राइब और बेल आइकन भी प्रेस कर लेना